ध्यान से सुनो, जैसा कि आपको पता है पिछले कई सालों से ऐसा होता जा रहा है कि हमारा जो नीट का एक्जाम है न, वो mostly concentrate होता जा रहा है to NCRT, mostly बोलेंगे, exactly 100% तो नहीं बोलूँगा, बड़ मैं इस percentage को काफी high rate करूँगा, approximately 90 के आसपास, आपको हमेशा as a teacher, I wouldn't say as a student, because as a student आपके पास समय ही नहीं होता, आपको पढ़ाई करनी होती है, आपको as a teacher, have to look out for, क्या बूलते हैं, कि signal जो conducting agency है, वो बताती रहती है, कि हम किस परकार का exam set करने वाले हैं, वो अपने आप signal देती रहती है, as a teacher, मेरा काम क्या है, कि उन signals को grab करना, उनका interpretation निकालना, कि ये बात अगर किसी ने बोली है, तो उसके पीछे क्या मतलब है, फिर उसको अपने पढ़ाने में incorporate करना, क्योंकि आपके पास इतना समय ही नहीं है, मेरे पास है समय, तो मैं obviously उसका उसी परकार से utilization करता हूँ, आप पिछले दो-तीन सालों के NTA के जितने chairman रहे हैं, विनी जोशी था मेरे खाल से उनका नाम, ठीक है, सर विनी जोशी बोल देते हैं, बुरा ना मान जाए, उन्होंने जितने भी interview दिये हैं, या जितनी भी conducting agencies में कोई भी change आता है, तो वो interview देते हैं, उन interviews को obviously मैं देखता हूँ, सुनता हूँ, जो उसका interpretation होता है, उसको अप April, May, June की बात है, मेरे खाल से, उनका एक interview आया था, उनसे question पूछा गया, NTA के chairman से, कि आप ये करते जा रहे हैं, कि Slables को NCRT पर concise करते जा रहे हैं, दोनों के लिए question था, J-E-Mean के लिए भी और आपके लिए, NEET के लिए भी, तो आप कैसे ensure करेंगे, quality कैसे ensure करेंगे, तब एक जवाब था, बड़ा शामदार था, कि आप ये मत समझा करिए, ठीक है, ये बाखी subjects में भी apply होता है, physics में भी, botany में भी, zoology में भी, ठीक है, या आप ये मत समझा करिए, कि अगर हमने ये बोल दिया है, कि paper NCRT पर concentrated है, तो as it is NCRT की line में से question ही पूछा जाएगा, ही पूछा जाएगा, मलब कि ये नहीं कि line to line भी question पूछा जा सकता है, वो ये agree with it completely, ठीक है, बट सिरफ line to line ही पूछा जाएगा, ऐसा नहीं है, तो उन्हें बोला कि बताईए, क्या कहना क्या चाते हैं, थोड़ा इसको simplify करिए, then he told कि यार, जैसे मान लीजे कोई एक chapter है, और कोई दूसरा chapter है, तीक है, आपने इस chapter से एक concept पकड़ा, दूसरे chapter से दूसरा concept पकड़ा, दोनों को combine कर दिया, अब इस बच्चे ने जो NCRT से ये concept पकड़ा होगा, उस पे question जरूर किये होगे, जब इस chapter से ये concept पड़ा होगा, इस पे question जरूर किये होगे, बर हम जब दोनों को क्या कर दिया, combine कर दिया क्या वो question कर पाता है या नहीं कर पाता है इसी से paper का level भी rise हो जाएगा as well as line to line NCRT वाली line भी थोड़ी सी खतम हो जाएगी, line to line से भी पूछा जाएगा बट सिरफ line to line से ही पूछा जाएगा ऐसा नहीं होगा यह तो बात मुझे पता ही नहीं थी बच्चे कह रहे हैं कि अपकी बार तो NMC करेगा हाँ बेटा यह बात तो मुझे पता ही नहीं थी न thank you आपने मुझे बता दिया अगर आप ना बताते मुझे पता ही ना चल पाता हूँ अगर आप ना बताते किके किखने Гेंज के लिडी NICK से कुछ साल पेले उससे पहले आज हिम का बोड ऊण पर अगली बार के लैवल यह ज़रूर सकता है यह रहूर हो सकता है अगर इस साल के पेपर का लेवल ये था अगली बार का पेपर का लेवल ये हो सकता है यह यह हो सकता है अगली बार के पेपर का लेवल ये नहीं हो सकता इतना मुश्किल नहीं हो सकता है कोई एक पर्टीकुलर सब्जेक्ट मुश्किल आ जाए पूरा पेपर मुश् होगे आपको यह नहीं पता यह सब कुछ इंश प्रशेप्शन पर चलता है आपको कुछ आता हो किसी स्टूडंट को या ना आता हो अगर उसने बाहरा के यह बोल दिया कि learn get exam tough हुष और फिर वह डिपल सख्च की तरह होता है एक जना बोलता है एक gezक सार्जनी बोलता है आता हो या ना वो बाहर आखिर इतक्रिक की तरह काम करता है उस जरकार तक पुछेंगी सरकार उनसे पूछेंगी यर क्या कियान तुम तो उसको जवाब देना मुश्किल हो जाता है जो उसको इंप्लीमेंट करना है वो धीरे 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 इंप्लीमेंट करेगा ठीक है